arvind kejriwal के सबसे खास आदमी सत्येंद्र जैन, उनके करीबियों से और उनसे दो करोड़ से ज्यादा का कैश और लगभग दो किलो सोना, एक सौ तैंतीस गोल्ड कॉइन्स बरामद हुए हैं। ये उनकी ईमानदारी का प्रत्यक्ष प्रमाण है। तो मैं समझता हूं कि यदि arvind kejriwal डरते नहीं हैं, उनको छिपाने की कोई बात नहीं है या उनकी कोई मजबूरी नहीं है, तो उन्हें तो सत्येंद्र जैन का इस्तीफा बहुत पहले ले लेना चाहिए था। और मैं फिर से पूछ रहा हूं, क्या उन्होंने दो हज़ार उन्नीस के हाई कोर्ट के आदेश को देखा है या उसको देखने के बाद वो आंख मूंद कर इस भ्रष्टाचारी मंत्री को बचा रहे हैं? ये हेल्थ मिनिस्टर टू हवालात मिनिस्टर को क्यों बचा रहे हैं arvind kejriwal? इसका जवाब उनको देना चाहिए, बिना डिफ्लेक्ट किए, बिना डिविएट किए। आज के इस महत्वपूर्ण प्रेस वार्ता में आने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। ईमानदारी की सबसे सफ़ेद कमीज पहनने का दावा करने वाले arvind kejriwal और aam aadmi party के तथाकथित ईमानदारी का एक और प्रमाण आज पूरे देश की मीडिया के सामने फिर से एक बार सामने आ चुका है। ये है वो ईमानदारी का प्रत्यक्ष प्रमाण जो arvind kejriwal दावा करते हैं अपने पार्टी की ओर से कि वो सबसे ईमानदार हैं, उनकी पार्टी सबसे ज़्यादा ईमानदार है। ये उसका प्रत्यक्ष प्रमाण आज कई सारे मीडिया चैनल्स पर भी देखने मिला और अभी-अभी ED के ऑफिशियल हैंडल से ये सार्वजनिक भी की गई है जानकारी जो आप लोग दिखा रहे थे कि किस प्रकार से arvind kejriwal के सबसे खास आदमी सत्येंद्र जैन, उनके करीबियों से और उनसे दो करोड़ से ज्यादा का कैश और लगभग दो किलो सोना, एक सौ तैंतीस गोल्ड कॉइन्स बरामद हुए हैं। ये उनकी ईमानदारी का प्रत्यक्ष प्रमाण है। वैसे तो प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है, परंतु समझ में नहीं आता कि arvind kejriwal जी जो सबसे ज्यादा ईमानदारी की कमीज पहनने का दावा करते हैं, उनकी क्या ऐसी मजबूरी है कि आज तक वो दिल्ली के हेल्थ मिनिस्टर से बने हवालात मिनिस्टर, उनके खास मित्र और खास व्यक्ति सत्येंद्र जैन का इस्तीफा नहीं ले पा रहे हैं। वैसे तो aam aadmi party की सरकार की उपलब्धि ये है कि Punjab और दिल्ली दोनों ही जगह जहां पर उनकी सरकारें हैं वहां पर उनके हेल्थ मिनिस्टर हवालात मिनिस्टर बने हैं, परंतु एक हवालात मिनिस्टर के लिए ऐसी क्या हमदर्दी है इस देश के गद्दार के लिए, और ये शब्दावली खुद arvind kejriwal ने भ्रष्टाचारियों के लिए इस्तेमाल की है, तो इस तथाकथित देश के गद्दार के लिए ऐसी क्या हमदर्दी है कि उसके इस्तीफे को लेने के बदले लगातार aam aadmi party की सरकार और aam aadmi party के लोग ए बी सी डी कर रहे हैं। ए बी सी डी का मतलब है A for advertising, B for भ्रष्टाचार, भरपूर भ्रष्टाचार, C for cover up of corruption and D for diversion, deviation and deflection. जब से यह मामला हमारे सामने आया है, और आपको याद होगा कि इसी मंच से हमारी वरिष्ठ नेता केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी जी ने 10 सवाल रखे थे arvind kejriwal जी के सामने, परंतु उन 10 सवालों में से एक भी सवाल का जवाब देने में असक्षम है arvind kejriwal जी। और तब से लेकर आज तक केवल और केवल भटकाने का काम, दिशा भ्रमित करने का काम arvind kejriwal और aam aadmi party कर रही है। परंतु आज जब ये भ्रष्टाचार का प्रमाण सामने आ चुका है, तो आज arvind kejriwal जी का अभी-अभी कुछ देर पहले ट्वीट भी आया है कि झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, भगवान हमारे साथ है। वैसे तो ये कहा जा सकता है कि Punjab और दिल्ली की जनता भगवान भरोसे है, परंतु जिस बात को ये झूठ बोल रहे हैं arvind kejriwal जी, जो 10 सवाल आदरणीय स्मृति ईरानी जी ने पूछे थे आपसे, उन सवालों में मैं कुछ और सवाल भी पूछना चाहता हूं और आप बताइए कि ये सच है या ये झूठ है। क्या ये 2019 का दिल्ली हाई कोर्ट का ऑर्डर, जिसमें पैरा नंबर 30 पर सत्येंद्र जैन को इंडाइट किया गया है, दोषी पाया गया है, और मैं पढ़कर सुनाऊंगा आपको। इस ऑर्डर में लिखा गया है, फाइंडिंग है कोर्ट की, हाई कोर्ट की, The petitioners have themselves enclosed a copy of the order 24th May 2017 passed in respect of the Benamidar, that is ADPL, which inter alia notes that the cash was routed through accommodation entries in the garb of share capital premium, in fact belonged to Mr. Satender Kumar Jain, and it was at his direction that the entire transaction was orchestrated. मतलब कि जो प्रिंसिपल कमिश्नर इनकम टैक्स की फाइंडिंग थी कि ये उन दोनों व्यक्तियों के अनडिस्क्लोज इनकम नहीं थे, बल्कि ये सत्येंद्र जैन का हवाला एंट्री था, उसको उच्च न्यायालय ने, दिल्ली हाई कोर्ट ने उसको सत्यापित किया, उस पर मुहर लगाई 2019 में। क्या ये कोर्ट की फाइंडिंग झूठ है? क्या ये कोर्ट की फाइंडिंग वेंडेटा Politics है? मेरा एक और सवाल जुड़ रहा है स्मृति ईरानी जी के उन 10 सवालों की सूची में, जिसका जवाब आज तक arvind kejriwal देने की हिम्मत नहीं कर पाए।
मेरा सवाल नंबर दो आज ये है, क्या ये जो रिकवरीज हुई है आपके खास आदमी के घर से, आपके खास आदमी के ठिकानों से, क्या ये रिकवरीज भी झूठ है? क्या ये रिकवरीज झूठ है? मेरा तीसरा सवाल, दस दिन की रिमांड कोर्ट ने दी है ED को। यदि आप कहते हैं कि ये वेंडेटा है, ये विंडिक्टिव है, वैसे आपके पास और मेरे पास आधार कार्ड, पैन कार्ड होता है, arvind kejriwal और aam aadmi party के पास परमानेंट विक्टिमहुड कार्ड है। कभी कुछ हो जाए, एजेंसी संज्ञान ले, भ्रष्टाचारी को पकड़े, कोर्ट से आदेश आ जाए तो तुरंत विक्टिमहुड कार्ड निकाल देते हैं। तो आज मैं पूछना चाहता हूं आदरणीय arvind kejriwal जी से कि क्या ये दिल्ली हाईकोर्ट का ऑर्डर भी वेंडेटा Politics है? जो रिमांड दी गई है दस दिन की ED को कोर्ट के द्वारा, क्या ये भी वेंडेटा Politics है? क्या क्या जो पिछले महीने अटैचमेंट ऑर्डर आया था सत्येंद्र जैन के एसेट्स का चार दशमलव आठ एक करोड़ का, जो आज भी कायम है, क्या वो वेंडेटा Politics है? और अगर ये सारी चीजें वेंडेटा Politics है, इतना समय आपके पास था, किसी कोर्ट ऑफ लॉ ने आपको राहत दी है? क्या आप किसी कोर्ट ऑफ लॉ में जाकर ये कह पाए कि ये जो भी कार्रवाई हो रही है, हम तो बड़े ईमानदार हैं जी, हमने तो कुछ नहीं किया जी, उल्टा ये हमें द्वेषपूर्ण कार्रवाई में फंसा रहे हैं? क्या ऐसा एक भी आदेश राहत देने वाला आपके पास आया है या कोर्ट भी वेंडेटा कर रहा है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या आपने जब क्लीन चिट दी है सत्येंद्र जैन आपके खास मंत्री को, क्या आपने 2019 का दिल्ली हाईकोर्ट का आदेश पैरा नंबर 30 पढ़ने के बाद उनको क्लीन चिट दी है या इसे पढ़े बगैर उनको क्लीन चिट दी है? जिन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर आप क्लीन चिट देने की बात कर रहे हैं, वैसे आपने कहा है आपने सारी फाइलें मंगवा ली, आपने सारे दस्तावेज देख लिए, एक बार आप वो दस्तावेज सार्वजनिक पटल पर रख दीजिए, पता चल जाएगा कि किन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर यह तथाकथित क्लीन चिट देने की आपकी फैक्ट्री काम करती है। और मैं इसलिए कह रहा हूं, ये इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि इससे पहले भी मित्रगण आपको याद होगा कि एक और क्लीन चिट दी गई थी, इस क्लीन चिट की फैक्ट्री से एक और क्लीन चिट दी गई थी। वो क्लीन चिट दी गई थी जितेंद्र तोमर को, और जितेंद्र तोमर ने क्या-क्या कीर्तिमान स्थापित किए हैं ये पूरे देश ने देखा है। परंतु मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, थोड़ी याददाश्त aam aadmi party वालों की कमजोर हो ही जाती है। इतना भ्रष्टाचार किया है, इतने लोगों को बचाना है तो कमजोर हो जाती है याददाश्त। मैं उस समय का आपको वाक्य याद दिलाना चाहता हूं, और दोनों ही वाक्यों में किस प्रकार से समानताएं हैं देखिएगा। ऐसा लग रहा है कि arvind kejriwal जितेंद्र तोमर के लिए नहीं, आज सत्येंद्र जैन के लिए ही बोल रहे हैं। सुनिए उनका ये पूरा वक्तव्य उस समय पर जितेंद्र तोमर, arvind kejriwal जी जितेंद्र तोमर को क्लीन चिट दे रहे थे, कह रहे थे कि मैंने सारे कागज खुद मंगवा के देखे हैं और उन कागजों से प्रतीत होता है कि ये तो सबसे ईमानदार व्यक्ति है, इसको तो मीडिया और बाकी के लोग साजिशन फंसा रहे हैं और इसीलिए मैं आपसे आग्रह करता हूं कि आप डॉक्यूमेंट्स देख लीजिए, ये तो पूर्ण तरीके से ईमानदार व्यक्ति है। आज यही बात वो सत्येंद्र जैन के लिए कह रहे हैं और इसीलिए मैं पूछ रहा हूं फिर से एक बार, क्या सत्येंद्र जैन के वो कागज आपने देखे हैं? क्या उन कागजों में दिल्ली हाई कोर्ट का ऑर्डर है या नहीं है? और अगर है तो बताइए कि फिर भी आपने उनको क्लीन चिट कैसे दे दी, और अगर नहीं है तो बिना देखे आपने ये क्लीन चिट क्यों दी है? सार्वजनिक पटल पर वो सारे कागज रख दीजिए। उन्होंने कहा कि सत्येंद्र जैन इतने ईमानदार है कि उनको पद्म विभूषण मिलना चाहिए। पद्म विभूषण मिले ना मिले, पर हाँ, aam aadmi party को घोटालों में गोल्ड मेडल तो जरूर मिलेगा। गोल्ड के कॉइन्स तो है ही वैसे उनके पास, gold medal of corruption and घोटाला जरूर मिलेगा। ये aam aadmi party का मैं ट्रैक रिकॉर्ड भी लेकर आया हूं। जल बोर्ड जहां पर बड़ा भ्रष्टाचार हो रहा है, वहां पर पारदर्शिता की बातें करने वाले arvind kejriwal के लोग सीएजी को ऑडिट और अकाउंट्स नहीं देते, सीएजी को दिल्ली हाई कोर्ट जाना पड़ता है। ये छपा हुआ है। aam aadmi party के जो ईमानदार विधायक है, ईमानदारी की कमीज पहनने वाले, वो लोकायुक्ता से कहते हैं कि हम आपको एसेट्स नहीं दिखाएंगे, हम आपको एसेट्स डिक्लेयर नहीं करेंगे। उल्टा लोकायुक्त के सामने जब बहुत सारे केसेस उनके मंत्रियों के और उनके विधायकों के चल रहे थे और उनके सबसे ज़्यादा केसेस 2017 में 10 वर्षों में रजिस्टर किए गए लोकायुक्त के पास, तो कई वर्षों तक, कई महीनों तक लोकायुक्त को नियुक्त ही नहीं किया गया। बस के भी प्रोक्योरमेंट में घोटाले करने का उपलब्धि aam aadmi party की सरकार को हासिल है और इसीलिए ये गोल्ड मेडल मिलेगा इनको घोटाले के लिए। आज मैं केवल फिर से एक बार बताना चाहता हूं कि जब पर्दाफाश हो चुका है aam aadmi party की सरकार की तथाकथित ईमानदारी का, क्या arvind kejriwal बताएंगे कि ऐसी क्या मजबूरी है कि वो सत्येंद्र जैन को आज भी बचाने का काम कर रहे हैं? अभी तक उन्होंने स्मृति ईरानी जी द्वारा पूछे गए 10 सटीक सवालों का जवाब नहीं दिया है, हर बात पर डाइवर्ट करते हैं। क्या 2019 का हाईकोर्ट का आदेश जो इंडाइट करता है सत्येंद्र जैन को, क्या उन्होंने वो देखा है? क्या उन्होंने इसी प्रकार से विक्टिमहुड कार्ड जितेंद्र तोमर के लिए खेला था या नहीं खेला था? और यदि उस समय खेला था तो आज जब वो इसी कार्ड को खेल रहे हैं तो किस आधार पर उनकी इस बात पर यकीन किया जाए कि उन्होंने सारे कागज देख लिए हैं और फिर जाकर वो क्लीन चिट दे रहे हैं। और आखिरी सवाल, जो वेंडेटा वेंडेटा कहते हैं, यदि सच में वेंडेटा है तो कोर्ट से आज तक आपको कोई रिलीफ नहीं मिली, आप अभी भी कोर्ट नहीं जा रहे रिलीफ लेने के लिए, और यदि आप इतने ही पाक हैं, इतने ही सत्यवान हैं, तो सत्येंद्र जैन का इस्तीफा लेकर उन्हें वापस भी लाया जा सकता है अगर उनको कोर्ट से क्लीन चिट मिल जाती है। परंतु ये नहीं किया जा रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं ये भ्रष्टाचार की जो आंच है वो सत्येंद्र जैन पर नहीं रुकती है। हमें सबको पता है कि इस पैसों से, इन शेल कंपनियों से 200 बीघा ज़मीन खरीदी गई थी और हो सकता है कि इस पूरे भ्रष्टाचार में बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं और उन स्टेक होल्डर्स के पास ये एजेंसियां पहुंच जाएगी, इसका डर सता रहा है। और इसीलिए हो सकता है arvind kejriwal आज तक इस्तीफा लेने में नाकाम है, असक्षम है और लगातार भ्रष्टाचारियों का बचाव कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया आपका।
But uh, Shehzad, uh, Arvind Kejriwal is saying that uh, Satyendra Jain is minister without portfolio. He has taken, given all, all portfolios to Manish Sisodia.
हेल्थ मिनिस्टर Punjab का तो इस्तीफा तुरंत ले लिया गया, वहां पर तो कोर्ट की फाइंडिंग भी नहीं थी, फिर भी उनका इस्तीफा ले लिया गया और उनको मंत्री पद से बाहर कर दिया गया। ऐसी क्या मजबूरी है कि वो आज भी सत्येंद्र जैन को मंत्री बनाए रखना चाहते हैं? क्या अगर वो मंत्री होंगे तो जो जांच होनी चाहिए पूर्ण तरीके से, जो फ्री एंड फेयर प्रोब होना चाहिए, क्या वो फ्री एंड फेयर प्रोब की जा सकती है? तो मैं समझता हूं कि यदि arvind kejriwal डरते नहीं हैं, उनको छिपाने की कोई बात नहीं है या उनकी कोई मजबूरी नहीं है, तो उन्हें तो सत्येंद्र जैन का इस्तीफा बहुत पहले ले लेना चाहिए था। और मैं फिर से पूछ रहा हूं, क्या उन्होंने 2019 के हाई कोर्ट के आदेश को देखा है या उसको देखने के बाद वो आंख मूंद कर इस भ्रष्टाचारी मंत्री को बचा रहे हैं? ये हेल्थ मिनिस्टर टू हवालात मिनिस्टर को क्यों बचा रहे हैं arvind kejriwal? इसका जवाब उनको देना चाहिए, बिना डिफ्लेक्ट किए, बिना डिविएट किए।